नमस्कार, YouTube channel N universe study में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे हरियाणा राज्य से संबंधित पूछे गए प्रश्न HSSC PAPER CLERK में, और यह क्लर्क का पेपर 11 दिसंबर 2016 को MORNING SHIFT, सुबह की जो शिफ्ट थी उसमें हुआ था। शुरू करते हैं। जो भी क्वेश्चन हरियाणा राज्य से संबंधित इस पेपर में पूछे गए हैं उनके बारे में डिस्कस करते हैं। पहला प्रश्न है, उस फसल का नाम बताइए जिसका प्रमुख उत्पादक हरियाणा है। तो पहला ऑप्शन है धान, दूसरा ऑप्शन है गेहूं, और तीसरा ऑप्शन है जूट, और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है, वह है ऑप्शन बी, हरियाणा राज्य गेहूं का प्रमुख उत्पादक है और हरियाणा को गेहूं की कटोरी भी कहा जाता है और गेहूं के उत्पादन में हरियाणा का उत्तर प्रदेश और पंजाब के बाद तीसरा स्थान है। और हरियाणा में भारत के कुल उत्पादन का 12% उत्पादन हरियाणा में होता है। अगला प्रश्न है, क्षेत्रफलानुसार छोटे से बड़े हरियाणा के जिलों का सही अनुक्रम चुनिए। तो पहला ऑप्शन है कुरुक्षेत्र, पानीपत, सोनीपत, पंचकुला। दूसरा ऑप्शन है पानीपत, सोनीपत, कुरुक्षेत्र, पंचकुला। तीसरे ऑप्शन में पंचकुला, पानीपत, कुरुक्षेत्र, सोनीपत, और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो सबसे पहले छोटा जिला आएगा, उसके बाद उससे बड़ा, उसके बाद उससे बड़ा। तो सबसे पहले हमें पता हो कि ये जो चार जिले हमें दिए गए हैं इनके क्षेत्रफल क्या हैं। अगर मैं आपको बताना चाहूँ, पंचकुला का जो क्षेत्रफल है वो 816 वर्ग किलोमीटर है। पानीपत का क्षेत्रफल 1268 वर्ग किलोमीटर है। कुरुक्षेत्र का क्षेत्रफल सोलह सौ बयासी वर्ग किलोमीटर है और सोनीपत का क्षेत्रफल 2260 वर्ग किलोमीटर है। अगर हम क्वेश्चन को देखें छोटे से बड़े, अगर यहाँ देखें पंचकुला 816 है, पानीपत 1268 है, कुरुक्षेत्र 1682 है और सोनीपत 2260 है। तो जो ऑप्शन सी है ये इसका सही उत्तर है, क्योंकि बाकी ऑप्शंस में अगर देखें सोनीपत बीच में आ गया, इसमें यहाँ सोनीपत दूसरे नंबर में है और जो सोनीपत का जो क्षेत्रफल है वो सबसे ज़्यादा है। तो सही जो क्रम है वो ऑप्शन सी में है। अगला प्रश्न है, हरियाणा के निम्न सभी जिलों की सीमाएं उत्तर प्रदेश राज्य से लगी हैं सिवाय option A Panchkula, option B Yamunanagar, option C Karnal और ऑप्शन डी पानीपत। तो जो चार ऑप्शन हमें दिए गए हैं इनमें यमुनानगर, करनाल और पानीपत ये तीनों जिले उत्तर प्रदेश राज्य के साथ सटे हुए हैं।
एक पंचकुला जिला ऐसा है जो उत्तर प्रदेश से जिसकी जो सीमाएं हैं नहीं लगी हैं। अगला प्रश्न है, पानीपत की पहली लड़ाई में बाबर के विरुद्ध कौन लड़ा था? पहला ऑप्शन है राणा सांगा, दूसरा ऑप्शन है राणा कुंभा, तीसरा ऑप्शन है इब्राहिम लोदी और चौथा ऑप्शन है अहमद शाह अब्दाली। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी इब्राहिम लोदी, क्योंकि बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच 20 अप्रैल 1526 को पानीपत की पहली लड़ाई लड़ी गई थी और इस लड़ाई में इब्राहिम लोदी मारा गया था और बाबर ने दिल्ली तथा आगरा पर अधिकार कर मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, 1756 से 1757 के दौरान हरियाणा राज्य किसके नियंत्रण के अधीन था? पहला ऑप्शन है मुगलों के, दूसरा ऑप्शन है सिखों के, तीसरा ऑप्शन है मराठों के और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है 1756 से सत्तावन के दौरान हरियाणा राज्य मराठों के नियंत्रण के अधीन था। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा आभूषण हरियाणा राज्य में गले में पहनने में नहीं आता है? पहला ऑप्शन है हंसला, दूसरा ऑप्शन है फूल, तीसरा ऑप्शन है गलसरी और चौथा ऑप्शन है बटन। तो अगर मैं चारों जो आभूषण दिए गए हैं इनकी बात करता हूं, हंसला यह गले का आभूषण है और यह चांदी और सोने दोनों का बना होता है। उसके बाद फूल, फूल एक ऐसा आभूषण है जो गले में नहीं पहना जाता है, यह सिर के ऊपर बांधा जाता है। तो फूल जो बी है इसका सही उत्तर है और यह चांदी और सोने दोनों धातुओं का बना होता है। गलसरी, जैसे नाम से ही पता चलता है गलसरी कि गले का आभूषण है और यह सोने का बना होता है। बटन, बटन भी गले का आभूषण है और यह चांदी और सोने दोनों धातुओं का बना हो सकता है। अगला प्रश्न है, इन राज्य और अथवा संघ शासित क्षेत्र में एक उभय उच्च न्यायालय है। उभय का मतलब कॉमन, कॉमन उच्च न्यायालय है। पहला ऑप्शन है दिल्ली तथा हरियाणा, दूसरा ऑप्शन है पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़, तीसरा ऑप्शन है उत्तराखंड और हरियाणा और चौथा ऑप्शन है हरियाणा और उत्तर प्रदेश। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ का एक उभय न्यायालय है। तीनों पंजाब, हरियाणा राज्य और चंडीगढ़ केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो तीनों का एक कॉमन उच्च न्यायालय है जो चंडीगढ़ में है। अगला प्रश्न है, हरियाणा के पंडित नेकीराम शर्मा ने संदेश पत्रिका का आरंभ निम्न किस भाषा में किया? पहला ऑप्शन है पंजाबी में, दूसरा ऑप्शन है उर्दू में, तीसरा ऑप्शन है हिंदी में और चौथा ऑप्शन है गुजराती में। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है पंडित नेकीराम शर्मा ने संदेश पत्रिका का आरंभ हिंदी भाषा में किया, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, हरियाणा सरकार के द्वारा गेहूं पर निम्न कौन सा कर समाप्त किया गया है? पहला ऑप्शन है विक्रय कर, दूसरा ऑप्शन है उत्पाद शुल्क, तीसरा ऑप्शन है वैट और चौथा ऑप्शन है ये सभी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है हरियाणा सरकार के द्वारा गेहूं पर वैट को समाप्त किया गया है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने 3 जून 2016 को जय जवान आवास योजना की आधारशिला कहाँ रखी? पहला ऑप्शन है रेवाड़ी में, दूसरा ऑप्शन बहादुरगढ़ में, तीसरा ऑप्शन यमुनानगर में और चौथा ऑप्शन चंडीगढ़ में। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने 3 जून 2016 को जय जवान आवास योजना की आधारशिला बहादुरगढ़ में रखी। अगला प्रश्न है, हरियाणा के किस जिले में फिरोज शाह की लाट अवस्थित है? हरियाणा के किस जिले में फिरोज शाह की लाट अवस्थित है? पहला ऑप्शन है फतेहाबाद, दूसरा ऑप्शन है गुरुग्राम, तीसरा ऑप्शन है हिसार और चौथा ऑप्शन है करनाल। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए फिरोज शाह की लाट फतेहाबाद में स्थित है। इसके बाद प्रश्न नंबर बारह, प्रश्न बारह, हरियाणा प्रदेश में कौन सा माह वर्ष का सबसे ठंडा माह होता है जब तापमान हिमांक तक पहुंच जाता है? तो पहला ऑप्शन है जनवरी, दूसरा ऑप्शन है दिसंबर, तीसरा ऑप्शन है नवंबर और चौथा ऑप्शन है मार्च। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए जनवरी महीने में हरियाणा में सबसे ठंडा मौसम होता है। अगला प्रश्न है, हरियाणा का वन विकास निगम की स्थापना हुई थी। हरियाणा का वन विकास निगम की स्थापना हुई थी पहला ऑप्शन दिसंबर उन्नीस सौ नवासी में, दूसरा ऑप्शन जनवरी उन्नीस सौ नवासी में, तीसरा ऑप्शन मार्च उन्नीस सौ नवासी में और चौथा ऑप्शन अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठासी में। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए हरियाणा में वन विकास निगम की स्थापना 7 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी को हुई थी। अगला प्रश्न है, हरियाणा सरकार के मंत्री करणदेव कंबोज का संबंध किस निर्वाचन क्षेत्र से है? पहला ऑप्शन है शाहबाद, दूसरा ऑप्शन है इंद्री और तीसरा ऑप्शन है नारायणगढ़ और चौथा ऑप्शन है बावल। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है हरियाणा सरकार के मंत्री करणदेव कंबोज इंद्री क्षेत्र से विधायक हैं। अगला प्रश्न है, हरियाणा के प्रथम महाधिवक्ता कौन हैं?
तो पहला ऑप्शन है बलदेव राज महाजन, दूसरा ऑप्शन है श्री बाबू स्वरूप और तीसरा ऑप्शन है हवा सिंह हुड्डा और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा, जो महाधिवक्ता है इसको एडवोकेट जनरल भी कहते हैं, ए और जी से इसको दर्शाया जाता है। इसमें जो बलदेव राज महाजन दिया गया है ये वर्तमान में हरियाणा सरकार के प्रथम एडवोकेट बलदेव राज महाजन ये वर्तमान सरकार में हरियाणा के एडवोकेट जनरल हैं, तो ये ऑप्शन नहीं हो सकता। उसके बाद हवा सिंह हुड्डा ये हरियाणा के एडवोकेट जनरल तीन बार रहे हैं और पहली बार ये दसवें एडवोकेट जनरल रहे हैं और इनका जो कार्यकाल है वो पहला कार्यकाल 11 फरवरी उन्नीस सौ सतासी से 26 जून उन्नीस सौ सतासी तक था। दूसरा इनका कार्यकाल 13 मई उन्नीस सौ छियानवे से 23 जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे तक था और तीसरा कार्यकाल 7 मार्च 2005 से 9 नवंबर 2014 तक था। तो कह सकते हैं कि ए और सी इसका उत्तर नहीं हो सकता। उसके बाद श्री बाबू स्वरूप, श्री बाबू स्वरूप का पूरा नाम बाबू आनंद स्वरूप है और ये हरियाणा के प्रथम एडवोकेट जनरल रहे और इनका जो कार्यकाल था 2 नवंबर 1966 से 2 मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर तक रहा और इनका जन्म 15 फरवरी 1911 को रोहतक में हुआ था और इन्होंने 1933 से 1933 में आज़ादी के पहले ही इन्होंने अपनी जो वकालत है वो शुरू कर दी थी और 1935 में महात्मा गांधी के आज़ादी की लड़ाई के संघर्ष में जुड़ने के दौरान इनका जो लाइसेंस है वो भी ब्रिटिश सरकार ने एक बार रद्द कर दिया था। लेकिन उसके बाद फिर से ये जब हरियाणा पंजाब से अलग हुआ एक नवंबर 1966 को, फिर ये 2 नवंबर 1966 से 2 मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर तक हरियाणा के प्रथम एडवोकेट जनरल रहे। अगला प्रश्न है, जननायक चौधरी देवीलाल अवार्ड किस क्षेत्र के लिए दिया जाता है? पहला ऑप्शन है अधिकतम कृषि उत्पादन के लिए, दूसरा ऑप्शन है हरियाणा साहित्य में प्रमुख अवदान के लिए, तीसरा ऑप्शन है सूचना प्रौद्योगिकी में नमोन्मेषी विकास के लिए और चौथा शहरी विकास में मुख्य योगदान के लिए। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है जननायक चौधरी देवीलाल अवार्ड अधिकतम कृषि उत्पादन के लिए दिया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस स्थान में होंडा मोटरसाइकिल का निर्माण होता है? पहला ऑप्शन है रेवाड़ी, दूसरा ऑप्शन है करनाल, तीसरा ऑप्शन है मानेसर और चौथा ऑप्शन है रोहतक। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है होंडा मोटरसाइकिल का निर्माण मानेसर में होता है। अगला प्रश्न है, देश की वह प्रथम महिला कौन है जो हरियाणा वन विभाग में शीर्ष पद पर 30 अक्टूबर 2015 को नियुक्त हुई है? पहला ऑप्शन है हरदेर कौर, दूसरा ऑप्शन है जसविंदर कौर, तीसरा ऑप्शन है मंदनेश कौर और चौथा ऑप्शन है अमरिंदर कौर। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी अमरिंदर कौर। अगला प्रश्न है, हरियाणा के किस मंडल में अधिकतम जिले आते हैं? तो सबसे पहले हमें पता हो कि हरियाणा में कितने मंडल हैं। हरियाणा में छः मंडल हैं। ऑप्शन हमारे पास है, पहला ऑप्शन है अंबाला, दूसरा ऑप्शन है हिसार, तीसरा ऑप्शन है गुरुग्राम और चौथा ऑप्शन है रोहतक। इन चारों के अलावा जो हरियाणा के जो दो दूसरे मंडल हैं उसमें करनाल है और फरीदाबाद है। अब बात करते हैं अंबाला के अंतर्गत चार जिले आते हैं, अंबाला, पंचकुला, यमुनानगर, कुरुक्षेत्र। हिसार के अंतर्गत चार जिले आते हैं, हिसार, फतेहाबाद, सिरसा और जींद। और गुरुग्राम के अंतर्गत तीन जिले आते हैं, गुरुग्राम, रेवाड़ी और महेंद्रगढ़। और रोहतक के अंतर्गत पांच जिले आते हैं, सोनीपत, रोहतक, झज्जर, भिवानी, चरखी दादरी। तो इस प्रकार से इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन डी, क्योंकि बाकी बचे दो मंडलों में करनाल में भी तीन जिले आते हैं, करनाल, पानीपत और कैथल। और फरीदाबाद में भी तीन जिले आते हैं, फरीदाबाद, पलवल और मेवात नूह। तो इस प्रकार हरियाणा में रोहतक मंडल में सर्वाधिक पांच जिले हैं। अगला प्रश्न है, सुप्रसिद्ध नाटक कोर्ट मार्शल के लेखक कौन हैं? सुप्रसिद्ध नाटक कोर्ट मार्शल के लेखक कौन हैं? पहला ऑप्शन है विष्णु प्रभाकर, दूसरा ऑप्शन है स्वदेश दीपक, तीसरा ऑप्शन है भगवान दास मोरवाल और चौथा ऑप्शन है ज्ञान प्रकाश विवेक। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है सुप्रसिद्ध नाटक कोर्ट मार्शल के लेखक स्वदेश दीपक हैं। सो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और एन यूनिवर्स स्टडी को सब्सक्राइब करना ना भूलें और आप इसके फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं। धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।